हेलो दोस्तों, Top Tour Zone में आपका स्वागत है। और देखिए दोस्तों, आज हम लेके आए NCERT क्लास -7 की साइंस की बुक और इसमें हम करेंगे पार्ट थ्री। और पार्ट थ्री में जो हमारा चैप्टर है वो हम अम्ल, क्षार और लवण, और इसके अलावा एक चैप्टर और भी है उसे भी हम यहाँ पे करेंगे। तो देख सकते हैं इसमें जो भी इंपॉर्टेंट नोट्स है उसको हमने यहाँ पर, आ, नोट कर लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए, एक तो हम यहाँ पे अम्ल, क्षार और लवण जो, आ, चैप्टर है इसको कंप्लीट करेंगे, साथ में यहाँ पर हम भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन भी करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आपको बता दें कि यहाँ से, अ, सीटेट, अ, दो हज़ार अठारह जो कि दिसंबर में हुआ था, अ, उसमें यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, तो वो भी आपको यहाँ पर बताएंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये NCERT की बुक है, इसमें फाइव चैप्टर जो है वो है अम्ल, क्षारक और लवण। तो इसमें हम अम्ल क्षारक के बारे में जानेंगे क्योंकि सा-, सेवन्थ क्लास की है तो उसी आधार पर इसको बनाया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि खाने का सोडा क्या है, बेकिंग सोडा कैसे काम करता है, ये स्वाद में कैसा होता है, इसके बारे में बताया गया। लिटमस के बारे में बताया गया कि लिटमस कैसे बनाया जाता है। तो यहाँ बताया गया कि लाइकेन से किस प्रकार से लिट-, लिटमस बनाया जाता है, जो कि एक यहाँ पे अगर हम बात करें इंडिकेटर यानी सूचक के रूप में काम करता है। और यही जो, अ, लिटमस होता है ये आपको बताता है कि कोई पदार्थ जो है वो अम्ल है या क्षार है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे चैप्टर है पूरा का पूरा, आपको हम ये चैप्टर दिखा देते हैं एक बार। तो देखिए इस प्रकार से चैप्टर है, तो इसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बने हैं इसको हमने नोट कर लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है यहाँ पे अम्ल क्या होता है। तो अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, क्षारकों का स्वाद कड़वा होता है तथा उनका स्पर्श साबुन जैसा होता है। तो देखिए जो यहाँ पे NCERT की बुक में लिखा गया है, जो परिभाषा लिखी गई है, केवल हम उन्हीं को लिख रहे हैं क्योंकि ये क्लास अभी सेवन्थ की है, इसलिए यहाँ पे छोटे लेवल से लिखा गया है। जैसे जैसे हम क्लास नाइन्थ टेंथ करेंगे तो वहाँ पर भी चैप्टर है, लेकिन वहाँ पर जो इसकी परिभाषा हो जाएगी थोड़ा डीपली हो जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अ, अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है, क्षारक लाल लिटमस को नीला कर देता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और आप ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, आ, कि जो नीला लिटमस है, आ, वो कैसा अम्ल, अम्ल जो है वो नीले लिटमस को कैसा कर देता है और क्षार जो है वो लाल लिटमस को कैसा कर देता है। तो याद रखिए कि जो क्षार है ये लाल लिटमस को नीला कर देता है और अम्ल जो है ये नीले लिटमस को लाल कर देता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। वे पदार्थ जो ना अम्लीय होते हैं और ना ही क्षारीय होते हैं उदासीन कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ के विलयन जो अम्लीय क्षारिक, क्षारकीय और उदासीन विलयन में भिन्न रंग दर्शाते हैं सूचक कहलाते हैं। तो देखिए इंडिकेटर क्या होता है कि जो क्या करते हैं कि, अ, कोई भी अगर ऐसे पदार्थ जो होते हैं जो विलयन में अम्ल है या क्षार है, अलग-अलग कलर के यहाँ पर अगर रंग प्रोवाइड करवाते हैं तो उसको इंडिकेटर कहा जाता है, इंडिकेटर या फिर इसको सूचक कहते हैं। अम्ल और क्षारक एक दूसरे को उदासीन करके लवण बनाते हैं। अ, लवण अम्लीय क्षारकीय अवस्था अथवा उदासीन प्रकृति के होते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि जो अम्ल और क्षारक हैं एक दूसरे से को क्या करते हैं, उदासीन करके लवण बनाते हैं।
और लवण अम्लीय, क्षारीय अथवा उदासीन प्रकृति के हो सकते हैं। तो ये याद रखिए कि लवण की तीनों कंडीशन है कि वो अम्लीय भी हो सकता है, क्षारीय भी हो सकता है अथवा उदासीन प्रकृति के हो सकते हैं। प्रकृति सूचक यानी जो नेचुरल इंडिकेटर होता है लिटमस, इसको लाइकेन से बनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और याद रखिए कि लाइकेन, याद रखिए कि ये एक तरह से पॉल्यूशन का भी सूचक होता है, वायु प्रदूषण का भी। तो जो लाइकेन है इसी से लिटमस पेपर बनाया जाता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे, तो देखिए दोस्तों जो ये वाला हमने हाईलाइट किया है यही जो था सीटेट में पूछा गया था। तो देखिए यहाँ से क्या पूछा गया था कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो चींटी के डंक में फॉर्मिक अम्ल होता है। जब चींटी काटती है तो यह त्वचा में अम्लीय द्रव डाल देती है। डंक के प्रभाव को नमी युक्त करने के लिए खाने का सोडा यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। और देखिए दोस्तों यही अगर आपके पास पेपर है तो आप देख सकते हैं वहाँ पर ये पूछा गया था, इसीलिए हम यहाँ पर UTET का भी जो है पेपर पाँच सालों का प्रीवियस पेपर सॉल्व करवा रहे थे, ताकि जब आप NCERT बुक पढ़ें तो आपको पता चले कि आ, कौन सा क्वेश्चन जो है किस चैप्टर से पूछा गया था। तो हमने यहाँ पे प्रीवियस पेपर डाले हुए हैं, आप उनको ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे देखिए खाने का सोडा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट अथवा कैलेमाइन, ये भी इंपॉर्टेंट है। कैलेमाइन का विलयन मलकर उदासीन किया जाता है, जिससे जिंक कार्बोनेट, जिसमें जिंक कार्बोनेट होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जब क्योंकि देखिए जो चींटी डंक करती है तो उसमें अम्ल होता है, जबकि जो खाने का सोडा होता है ये क्षारीय होता है, तो ये आपस में मिल करके उदासीन कर देते हैं। तो इसलिए यहाँ पर अगर जब चींटी चींटी टंक डंक मारती है तो उस समय खाने का सोडा लगाया जाता है। अम्ल भी दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक अम्ल और खनिज अम्ल। देखिए जो नेचुरल अम्ल एसिड होता है और दूसरा प्रकार का जो होता है वो खनिज अम्ल यानी मिनरल एसिड होता है। तो बात करते हैं हम प्राकृतिक अम्ल क्या होता है। तो प्राकृतिक अम्ल जो होते हैं पौधे, जानवर आदि से प्राप्त किए जाते हैं। प्राकृतिक अम्ल को ऑर्गेनिक एसिड, कार्बनिक अम्ल भी कहते हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे तो इसमें आपका आता है जैसे सिट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल। देखिए फॉर्मिक जो अम्ल है वो चींटियों से मिल रहा है, सिट्रिक अम्ल है जो फलों से मिल रहा है, एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, ये सभी के सभी आपको जो होते हैं ये पेड़ पौधों से और जंतुओं से मिलते हैं, इसलिए इनको नेचुरल एसिड या फिर प्राकृतिक अम्ल कहते हैं। अब बात करते हैं हम जो दूसरा प्रकार का जो एसिड है खनिज अम्ल, वो क्या होता है। तो मिनरल जो एसिड होते हैं एक या एक से अधिक अकार्बनिक, देखिए इसमें अकार्बनिक है, अकार्बनिक यौगिक से उत्पादित अम्लों को खनिज अम्ल कहते हैं। खनिज अम्ल को अकार्बनिक यानी इनऑर्गेनिक एसिड कहते हैं। जैसे इसमें आपका इनऑर्गेनिक में आ गया जैसे H C L, hydrochloric acid जो कि आपने लैब वगैरह में यूज किया होगा, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, ये सभी के सभी जो होते हैं ये मिनरल एसिड यानी खनिज अम्ल कहलाते हैं। सिरके में तिक्त स्वाद एसिटिक एसिड के कारण होता है। साइट्रिक अम्ल खट्टे फलों में मिलता है। टमाटर सॉस में भी साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको बता दें कि इस प्रकार के यहाँ के क्वेश्चन जो है एसएससी वगैरह में पूछे गए थे। तो ये याद रखिए कि जो सिरका होता है इसमें एसिटिक अम्ल पाया जाता है और जो साइट्रिक अम्ल होता है ये खट्टे फलों में मिलता है और जो टमाटर सॉस है उसमें भी साइट्रिक अम्ल पाया जाता है।
जब अम्ल और क्षारक एक दूसरे के साथ अभिक्रिया करते हैं, इससे जो पदार्थ बनते हैं उसे लवण कहते हैं। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पे एक रिएक्शन बताई गई है। ये एच सी एल यहाँ पे अम्ल है और एन ए जो है वो क्षारक है, तो ये एन ए सी एल बना देते हैं जो कि लवण है और हाइड्रोजन यहाँ पे एच टू ओ जो है वाटर जो है वो निकल जाती है। अब इसके साथ ही याद रखिए कि यहाँ से दो तीन क्वेश्चन क्या क्या बने हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि मानव शरीर का पीएच मान कितना होता है। तो मानव शरीर की अगर हम रक्त रक्त की बात करें तो मानव शरीर का जो पीएच मान होता है वो सेवन से लेकर के सेवन पॉइंट एट तक होता है। वहीं एन की बात करें तो एन का जो पीएच मान होता है वो फोर्टीन होता है, क्योंकि आपको पता है कि एन क्या है, क्षारीय है, तो सबसे ज़्यादा क्षारीय होता है। रक्त की बात करें हम तो फाइव पॉइंट फोर होता है। जल की बात करें तो सेवन होता है। और एक क्वेश्चन आप याद रखिए कि अम्लीय वर्षा का भी पूछा जाता है, तो अम्लीय वर्षा का जो होता है वो फाइव से लेकर के फाइव पॉइंट फाइव तक अम्लीय वर्षा का यहाँ पे पीएच मान होता है। फलों के रसों को सुरक्षित रखने के लिए फॉर्मिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जितने भी फलों के रस होते हैं ये ताकि ख़राब ना हो तो इनके लिए फॉर्मिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो जितने भी खाद्य पदार्थ होते हैं उनको सही ढंग से रखने के लिए यानी ख़राब ना हो उसके लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ये हो गया। अब सेकंड नेक्स्ट चैप्टर जो है वो है यहाँ पर चैप्टर सिक्स, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। तो इसमें हम जानेंगे क्या होता है। तो देखिए परिवर्तन जो है वो दो प्रकार के होते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एक होता है आपका भौतिक परिवर्तन, दूसरा होता है रासायनिक। भौतिक परिवर्तन में पदार्थों के भौतिक गुणों के में कुछ परिवर्तन होते हैं। इन परिवर्तनों में कोई नया पदार्थ नहीं बनता। ये परिवर्तन उत्क्रमणीय हो सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें वाष्प से फिर पानी, फिर पानी से फिर बर्फ़, ठीक है। तो इसमें जो भौतिक परिवर्तन होते हैं इसको आप दोबारा से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें नया कोई पदार्थ नहीं बनता है। जबकि रासायनिक पदार्थ जो है एक बार आपने अगर परिवर्तन कर दिया तो दोबारा उसकी दूसरी अवस्था में यानी उसी अवस्था में आप नहीं ला सकते। तो जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें रासायनिक परिवर्तन की, तो रासायनिक परिवर्तनों में नए पदार्थ बनते हैं। पानी का बनना, जैसे देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है ये एच टू ओ, यानी यहाँ पे अगर हम बात करें तो एच टू ओ बन जाता है। कुछ पदार्थों को क्रिस्टलीकरण के द्वारा उनके विलयनों से शुद्ध अवस्था में प्राप्त किया जा सकता है। अब भौतिक गुण की बात करते हैं यहाँ पे, तो पदार्थ के आकार, अमाप यानी साइज, रंग और अवस्था जैसे गुण भौतिक गुण कहलाते हैं। भौतिक परिवर्तन की बात करें तो जिसमें किसी पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है वह भौतिक परिवर्तन कहलाता है। भौतिक परिवर्तन समानता उत्क्रमणीय होती है, ये पूछा जाता है, और ऐसे परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। रासायनिक की बात करें तो रासायनिक ये क्या होता है कि इसमें एक अथवा एक से अधिक नए पदार्थ बनते हैं, रासायनिक पदार्थ कहलाता है। रासायनिक परिवर्तन का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण योगदान है। जैसे अगर हम बात करें तो लोहे पे जंग लगना, ये सब के सब रासायनिक परिवर्तन और एग्जाम में पूछा गया है, ये सब के सब NCERT में है ये। तो लोहे पे जंग लगना, किसी गैस का बनना, मैग्नीशियम के फीते का जलना, तो ये भी NCERT की बुक में बहुत अच्छे से दिखाया गया है इसका यहाँ पे डायग्राम। इसके अलावा पटाखों का जलना, तो पटाखों का जलना भी जो है रासायनिक परिवर्तन है, और इसी प्रकार का जो क्वेश्चन था वो पूछा गया था।
और इसके अलावा यहाँ पे कोयला, लकड़ी अथवा पत्तियों का जलना, तो ये भी सब क्या है, रासायनिक परिवर्तन। देखिए दोस्तों, क्योंकि एक बार जल जाते हैं तो इनको दोबारा से प्राप्त नहीं किया जा सकता, जबकि भौतिक परिवर्तन वो परिवर्तन होते हैं जिनको दोबारा से उसी अवस्था में प्राप्त कर लिया जाता है। जैसा हमने बताया आपको कि पानी है, पानी को अगर आप ठंडा करो तो बर्फ़ बन जाएगा, फिर बर्फ़ को दोबारा से गर्म करो तो पानी, और उसको ज़्यादा हीट करो तो वाष्प, फिर वाष्प को अगर आप ठंडा करते हैं फिर से पानी। तो इस प्रकार से जो भौतिक परिवर्तन होते हैं उसमें नया पदार्थ नहीं बनता, जबकि रासायनिक पदार्थ में परिवर्तन में नया पदार्थ बनता है। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे ओजोन परत एक प्राकृतिक आवरण की तरह कार्य करती है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर ऑक्सीजन में परिवर्तित कर देती है। यह भी एक रासायनिक परिवर्तन है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछा जा सकता है कि जो ओजोन परत होती है, जो यहाँ पर ओजोन परत जो पराबैंगनी किरण होती है इनको अवशोषित करके ऑक्सीजन में परिवर्तित कर देती है, तो ये भी क्या है, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। अब हम बात करते हैं फिर लोहे पे जंग कैसे लगता है। तो लोहा यानी एफ यानी फेरस प्लस ऑक्सीजन और अगर जल, ये तीनों चीज़ अगर आपस में मिल जाए, लोहा के साथ यानी ऑक्सीजन भी रिएक्शन करे और पानी भी अगर आप डाल देते हैं तो वहाँ पे जंग लग जाता है, जिसका फॉर्मूला आप देखें तो आयरन ऑक्साइड होता है F E two O three. ये भी एग्जाम में पूछा था, ये जंग का फॉर्मूला है। लोहे पर क्रोमियम अथवा जस्ता जिंक जैसी किसी धातु की परत चढ़ाना यशोदलेपन यानी ग्लेबलाइजेशन कहते हैं। तो ग्लेबलाइजेशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं और लगातार यहाँ से पूछे जा रहे हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए कि लोहे पे क्या लगाया जाता है। तो लोहे पर क्रोमियम और जस्ता यानी जिंक की धातु का यहाँ पे यशोदलेपन यानी ग्लेबलाइजेशन किया जाता है। स्टेनलेस स्टील लोहे के कार्बन और क्रोमियम, निकेल अथवा मैग्नीशियम जैसी धातुओं को मिलाकर बनाया जाता है, इसमें जंक नहीं लगता। तो देखिए दोस्तों, जो आप बर्तन यूज करते हैं वो स्टेनलेस स्टील के रहते हैं, इसीलिए आपने देखा होगा कि काफ़ी पुराना बर्तन होने के बावजूद भी उसमें किसी प्रकार का जंक नहीं लगता और आपका बर्तन जो होते हैं वो चमकते रहते हैं। तो उसका कारण ये होता है कि ये जो है ये क्रोमियम, निकेल और मैग्नीशियम की बनी होती हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एग्जाम की दृष्टि से यहाँ पे क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले क्रिस्टलीकरण क्या होता है। तो साधारण नमक को समुद्र जल से के वाष्पन से प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रकार प्राप्त नमक होता है वह शुद्ध नहीं होता, इसमें क्रिस्टल छोटे-छोटे होते हैं। इस प्रकार प्राप्त नमक को क्रिस्टलों के आकार को स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता। यह प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाती है। यह भी एक भौतिक परिवर्तन है। तो आपने देखा होगा जो नमक है समुद्र से, उनको भी दोबारा से क्या कहते हैं प्योरीफाई किया जाता है, क्योंकि ये प्योरीफाई नहीं होते। तो इस प्रकार जो प्रोसेस होती है इसको क्रिस्टलीकरण कहा जाता है। अब चलिए यहाँ से देख लेते हैं हम एग्जाम की दृष्टि से क्या क्या बने हैं क्वेश्चन। तो हम यहाँ बात करेंगे मनुष्य में रक्त का पीएच मान होता है। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे आपको बताया मनुष्य में रक्त का जो पीएच मान होता है वो 7.4 होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे चींटियों व मक्खियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसमें फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे सिरके में तिक्त स्वाद किसके कारण आता है? तो ये हमने आपको बताया एसिटिक एसिड की वजह से। और नेक्स्ट यहाँ पे लोहे पर जंग लगना कौन सा परिवर्तन है? तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमने दो चैप्टर इंपॉर्टेंट किए। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसके लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर जरूर कीजिए।